हेलो बच्चों, आज हम घर्षण बल से संबंधित गतिविधि करेंगे। ध्यानपूर्वक अपने अवलोकनों को नोट और साझा करें। आइए गतिविधि करते हैं। सर्वप्रथम एक लकड़ी का गुटका लें और इसके एक सिरे पर लगी किल में कमानीदार तुला व्यवस्थित करें। अब लकड़ी के गुटके से जुड़े कमानीदार तुला को धीरे से खींचे और तब तक खींचे जब तक गति करते हुए कमानीदार तुला में नियत पाठ्यांक ये मिल सके। पाठ्यांक को नोट करें। ध्यान रखें लकड़ी के गुटके का अधिक क्षेत्रफल वाला हिस्सा मेज के संपर्क में रहे। तत्पश्चात लकड़ी के गुटके के कम क्षेत्रफल वाली सतह को मेज के संपर्क में रखें। गुटके के अधिक क्षेत्रफल वाली सतह पर लगी किल पर कमानीदार तुला व्यवस्थित करें और खींचें। ध्यानपूर्वक अवलोकन करें व दोनों स्थिति में कमानीदार तुला के पात्यांक पर ध्यान दें। क्या दोनों स्थितियों में कमानीदार तुला का पाठ्यांक समान है? क्या घर्षण बल दो वस्तुओं के संपर्क क्षेत्रफल पर निर्भर करता है? सोचिए। हमने लकड़ी के गुटके के अलग अलग क्षेत्रफल स्थिति के लिए कमानीदार तुला में समान पाठ्यांक देखा। संपर्क में रखी दो वस्तुओं के मध्य आपेक्षिक गति के विपरीत दिशा में घर्षण बल लगता है। निष्कर्ष, दो वस्तुओं के मध्य आपेक्षिक गति के कारण लगने वाला सीमांत घर्षण बल वस्तुओं के संपर्क क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता है।